यदि लड़कियां घर में आती हैं तो उनका स्वागत करें, सम्मान करें और अच्छी परवरिश दें तो हमें हज़ारों लाखों किरण जी मिल जाएंगे।
हंड्रेड परसेंट हर बच्चे को सही माँ बाप चाहिए, चाहे वो लड़का हो या लड़की।
जी।
लड़के को भी संस्कार अच्छी दे देंगे तो वो लड़का बड़ी होकर लड़की को छेड़ेगा?
बिल्कुल नहीं।
फिर कसूर कहाँ है? सो इसलिए मैं ये कहूँगी जो भी आज लड़का लड़की है वो अपने माँ बाप का प्रोडक्ट है।
जी।
तो पहले जिम्मेवारी माँ बाप, फिर स्कूल।
हम्म हम्म।
स्कूल कैसा मिल गया, स्कूल भी अच्छा मिल गया, टीचर्स भी अच्छे मिल गए, तो फिर माँ बाप स्कूल के बाद वो टीचर ही है ना, तो टीचर की भी जिम्मेवारी है ना।
जी।
मैं तो कई बार एज ए पुलिस ऑफिसर कहती हूँ कि जो लड़का लड़की को छेड़ते हुए पकड़ा गया, पता करो उसकी टीचर कौन था, उसका स्कूल का भी नाम जरा छापो ना अखबार में, उसके टीचर का भी नाम छापो। जिस दिन टीचर का नाम छपने लग जाए और स्कूल का नाम छपने लग जाए, स्कूल समझदार हो जाएंगे कि हमारी तो एडमिशन बंद हो जाएगी, क्योंकि यहाँ से लड़के ऐसे निकलते हैं।
या कई बार हमारे पेरेंट्स भी उतने पढ़े लिखे नहीं हैं, एडवांस नहीं हैं, तो ये सारी जानकारी या ये सारे संस्कार नहीं मिल पाते। इन केस यदि ऐसा नहीं है तो लड़के लड़कियां खुद आज बहुत जागृत हो गए हैं और आगे बढ़ना चाहते हैं, तो यदि ऐसा नहीं हो पा रहा है वो खुद अपने दम पे क्या करें?
संस्कारी होने के लिए तो डिग्री नहीं चाहिए। हमारी ब्रह्म कुमारी की जितनी दादी हैं तो कॉलेज भी नहीं गई थी, कई तो स्कूल भी नहीं गई थी।
जी।
हमारी दादी कई तो एक सिर्फ थर्ड स्टैंडर्ड पास थी। तो कौन सी डिग्री, कौन सा स्कूल? स्कूल और कॉलेज आपके संस्कारों को आगे ले जाना वाला हो तो आप खुशकिस्मत हैं, लेकिन संस्कार तो कुदरत से आपके साथ उगते हैं। आप वायलेंट नहीं पैदा होते, आप शांति प्रिय पैदा होते हो। वायलेंट आप बाद में बनते हो। आप क्रिमिनल नहीं पैदा होते, क्राइम करना बाद में सीखते हो वातावरण से। सो संस्कारी होना के लिए कोई डिग्री नहीं चाहिए। पूर्वज हमारे नाना नानी दादा दादी क्या वो पीएचडी करी थी?
बिल्कुल नहीं।
लेकिन क्या शिवाजी की माँ ने उनको क्या शिक्षा दी थी? उनके माँ बाप, आप जितने में माँ बाप देख लो, बच्चे को जो संस्कार दे रहे थे, क्या वो कॉलेज गए थे? तो इसका मतलब कॉलेज जाना अनिवार्य नहीं संस्कार सीखने के लिए।
जी।
संस्कार तो घर से आते हैं, अंदर से भी आते हैं, अपने आप को पहचानने से भी आते हैं।
हम्म हम्म हम्म। ब्रह्मा कुमारीज में जो एक आध्यात्मिक ज्ञान दिया जा रहा है, आपने कहा स्वयं की एक पहचान हो, एक अच्छा इंसान बनने वाली बात हो, तो यहाँ की जो शिक्षाएं हैं किरण जी, क्या लगता है कि एक अच्छा इंसान बनाने वाली हैं और जिस चीज़ की हम बात कर रहे हैं उस चीज़ की पूर्ति यहाँ से हो सकती है?
पहले तो ब्रह्म कुमारी शायद पहली ऑर्गेनाइजेशन वर्ल्ड वाइड है जिसने शक्तिकरण किया महिलाओं का। ये सारी लीडरशिप महिलाओं के हाथ में है, पुरुष भाई उनको सपोर्ट में है, अगुवाई नहीं कर रहे, अगुवाई महिलाओं के हाथ में है, सोच भी महिलाओं के हाथ में, पुरुष भाई सारे सपोर्टिंग सिस्टम है। ये पहली ऑर्गेनाइजेशन शायद है जो कि इस तरीके का और 80 साल पहले जिसका सपना लिया गया और नींव रखी गई और इमारत भी बना दी गई, तब महिलाओं से, लड़कियों से, कन्याओं से शुरू हुआ।
जी।
पहली ऑर्गेनाइजेशन 80 साल पहले, भारत स्वतंत्रता से पहले नींव जब करेगी, जब हमारे शिव बाबा ने किया। तो मैं कहती हूँ ये first organisation may be one in the world होगी शक्तिकरण की।
हम्म, हम्म।
सो ये ऐसी ये ऑर्गेनाइजेशंस ये मूल्य के आधार पे थी, व्यवहार के आधार पे थी, संस्कारों के आधार पे थी, अच्छाई, प्रेम भावना और शांति। तभी तो ओम शांति बोलते हैं।
जी।
ओम शांति कौन सी डिग्री है? ओम शांति, मैं हूं शांत,
जो एक आध्यात्मिक शिक्षा दी जा रही है ब्रह्मा कुमारी के द्वारा लगातार 80 वर्षों से जन जन को इंसानियत की, क्या आपको लगता है कि इसे हर वर्ग तक, जन जन तक, गांव-गांव तक जाना चाहिए?
इंसानियत की।
यदि ये यहाँ पहुँचता है और सरकार की भी इसमें मदद रहती है तो परिवेश, समाज कुछ और हो सकता है।
ये जा चुका है, ब्रह्म कुमारी ऑलरेडी जा चुकी है, गांव-गांव में जा चुकी हैं और दूसरे जगह जा चुकी हैं, लेकिन ये और जाते रहना होगा और इसको बढ़ाना भी होगा, इसलिए ये जा चुकी है, मैंने देखा है ये जा चुकी है।
जी।
मेंबरशिप आएगी और जाएंगी, लेकिन अब एक और रूप के तरीके से जा सकती हैं।
जी।
वो ये रूप कि जो कन्याएं हम लायक बनाएं उनको ऑफिसर्स पे बनाएं, सरकार में मेरिट पे लेके जाएं, क्योंकि राजनीति सबके बस की नहीं है राजनीति, लेकिन प्रशासन तो है ना मेरिट से।
जी। जी, जी।
तो हमारी बेटियां अगर प्रशासन से मेरिट से इम्तिहान लेके पास हो तो 50% महिलाएं भी ऐसी कन्याएं आ जाएं जो कि मेरिट पे आए, शिक्षित हों और सरकारी अफसर भी बन जाएं, तो देखिए सरकार का रूप बदल जाएगा। जो रूप सरकार का होना चाहिए वो रूप असली निकल के आएगा।
लेकिन कहीं ना कहीं जिस अध्यात्म की हम बात कर रहे हैं, मूल्यों की बात कर रहे हैं, इंसानियत की बात कर रहे हैं, वो इस आपाधापी में पीछा पीछे छूटता जा रहा है। तो हमारे युवाओं को क्या कहेंगे कि इसे कैसे अपने साथ लेकर के चलें ताकि हम जो चाहते हैं वो चीज़ आ पाए?
पहले अच्छा इंसान बने, साथ साथ अच्छा इंसान भी बनते जाए, अच्छे इंजीनियर बने, डॉक्टर बने, अच्छे प्रोफेशनल बने, टीचर बने, प्रशासक बने, नेता बने, लेकिन साथ साथ अपनी इंसानियत रखें। अगर आपको जीवन जीने की कला नहीं है तो फिर आप मशीन हैं।
जी।
तो आप मशीन बन रहे हैं कि इंसान बन रहे हैं? क्योंकि आपके पास सिर्फ एक डिग्री है, फिर तो वो जानवरी जीवन भी है, क्योंकि वो भी खाता है और सोता है और वो भी अपना बाकी का काम कर चलता है उसका।
हम्म।
तो आप जानवर और मशीन और इंसानियत का अंतर नहीं हम समझते। इंसान अपने लिए कमाता है, बांटता है, खुशी करता है, भगवान को याद करता है, धन्यवाद करता है, माँ बाप की सेवा करता है, लोगों के काम आता है, ईमानदारी रखता है।
जी।
ये तो यही तो फर्क है मशीन और जानवर और इंसान में।
हम्म।
तो अगर आपको ये अंतर नहीं पता है तो याद रखना फिर आप एक मशीन है और आप मिस्टर मशीन है या मिस मशीन है या मिस्टर फलाना एनिमल है।
जी, जी। हम्म। <laughs> जी, जी।
You are not Mister and Mrs so and so. So फर्क है, मशीन भी, और बल्कि मशीन तो फिर बेटर है, एनिमल भी ज़्यादा अच्छा है क्योंकि वो प्रोडिक्टिव है, वो प्रोडिक्टिव है, मशीन प्रोडिक्टिव है और 24 घंटे चल सकती है।
हम्म, हम्म। हम्म।
तो आप तो वो मशीन भी नहीं है, आप प्रोडिक्टिव भी नहीं है, इसलिए आपको अंतर है कि मुझे बनना क्या है, इंसान बनना है कि मशीन बनना है या जानवर बनना है।
जी, जी। हम्म, हम्म। हम्म। जी।
इंसान जो है पहले अच्छा इंसान होता है, फिर वो काम भी तो करेगा, प्रोफेशनल भी होगा।
जी, जी, जी।